नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Teacher Education में। आज के इस क्लास में हम लोग तीसरे पाठ की शुरुआत करेंगे, जिसमें हम विलोम, समानार्थी शब्द, समान ध्वनि वाले शब्द और तुकांत की पहचान एवं प्रयोग को पढ़ेंगे। पिछले दो पाठों को हम लोग पिछली क्लास में पढ़ चुके हैं। जो लोग भी उस क्लास को नहीं देखे हैं, हमारे इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर हिंदी वाले सेक्शन में उस क्लास को ज़रूर देख लें। तो चलिए हम देखते हैं इस पाठ में क्या-क्या हमें मुख्य पढ़ना है। पहला दिया हुआ है विलोम, समानार्थी, समान ध्वनि वाले शब्दों की समझ को विकसित करना। दूसरा दिया हुआ है भाषा प्रयोग संबंधी कुशलता विकसित करना। तीसरा जो दिया हुआ है शब्द भंडार में वृद्धि करना। तुकांत शब्दों की पहचान एवं प्रयोग में समर्थन करना इस पाठ में हम लोग पढ़ेंगे। इसका विषय विस्तार देख लेते हैं, जिसमें दिया है कि भाषा सामर्थ्य का प्रमुख आधार होता है उसकी शब्दावली और शब्द भंडार। इसमें वृद्धि तथा अधिकार के पर्याप्त अभ्यास की आवश्यकता होती है। इस, इसे ही भाषाई कौशलों का विकास या कह सकते हैं प्राप्त करने में सफलता मिलती है। वैसे तो सहज तरीके से प्राप्त मातृभाषा को सीखना पड़ता है, तब जाकर वाणी एवं लेखन में प्रवाह होती है। ठीक है, आगे हम देख लेते हैं गतिविधि, जैसे विलोम शब्द को देख लेते हैं। विलोम शब्द की परिभाषा क्या होती है, कौन-कौन से शब्द विलोम शब्द है, उन्हें हम पढ़ते चलेंगे। जैसे दिया हुआ है किसी शब्द का विपरीत अर्थ देने वाला शब्द जो है विलोम शब्द कहलाता है। कैसे, उसे हम देख लेते हैं। जैसे यहाँ गतिविधि वन दिया हुआ है, इसमें कि प्रशिक्षक भिन्न भिन्न प्रकृति वाले कुछ वस्तुएँ पदार्थों को प्रस्तुत कर प्रतिभागियों छात्रों के लिए उनके स्वभाव आकार के बारे में अनुभव कराता है। जैसे यहाँ दिया हुआ शब्द है फूल, क्या होगा, फूल का कांटा, ठंडा का गर्म, मोटा पतला, छोटा का बड़ा। इस तरीके से हम विलोम शब्दों की पहचान करते हैं। ठीक है, गतिविधि दो को देख लेते हैं, जिसमें दिया है कि प्रशिक्षक प्रतिभागियों को दो समूह में बांटकर एक समूह के सदस्यों को एक एक तरफ बैठाकर या एक कार्ड देकर और दूसरे समूह के सदस्यों को दूसरी तरफ बैठाकर दूसरे शब्द वाले कार्ड देकर उसमें जो है विलोम शब्दों की पहचान करा सकते हैं। कैसे, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ समूह वन समूह दो दिया हुआ है, जिसमें आप ध्यान देंगे परिभाषा में किसी शब्द के विपरीत अर्थ देने वाला है। जैसे रात, रात का जो विपरीत होता है या कह सकते हैं विलोम शब्द होता है वह दिन। उसी प्रकार से ऊपर का विलोम जो विलोम शब्द है नीचे, और अच्छा का जो विलोम शब्द होता है वह बुरा होता है। ठीक है, इस तरीके से आप ध्यान देंगे।
जब आप अस्वस्थ हो जाएं, आप ध्यान देंगे विलोम शब्द का अभिप्राय सभी को समझ में आ चुका है, तभी इससे संबंधित सूक्ष्म बातों पर आप ध्यान देंगे कि विलोम शब्द जो होता है, यह इसका शब्द यदि तद्भव है तो उसका विलोम शब्द तद्भव होता है। आप ध्यान देंगे जैसे कि रात, रात क्या है, रात तद्भव शब्द है, यदि इसका विलोम क्या होगा रात को, तो दिन होगा तद्भव, ठीक है। इस तरीके से आप ध्यान देंगे। यदि विशेषण होगा तो विशेषण का जो विलोम शब्द होगा वह विशेषण होगा। जैसे अच्छा, अच्छा क्या है, विशेषण है, तो उसका जो विलोम शब्द होगा बुरा, यह विशेषण में होगा। इस तरीके से आप विलोम शब्दों को ध्यान देंगे, ठीक है। आगे हम देख लेते हैं, आगे दिया हुआ है कि निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द बताइए, ठीक है। जैसे यहाँ दिया हुआ है आपका गाय, गाय का विलोम शब्द क्या होगा, तो गाय का जो विलोम शब्द होगा वह बैल होगा। उसी तरीके से लड़का, लड़का का विलोम शब्द क्या होगा, लड़का का जो विलोम शब्द है वह लड़की है। उसी प्रकार से सुबह, सुबह का विलोम शब्द क्या होगा, सुबह का शाम। आगे दिया हुआ आपका रोगी, रोगी का विलोम शब्द क्या होगा, निरोगी। आगे दिया हुआ आपका सरल, जय, सरल का क्या होगा, सरल का कठिन होगा, जय का पराजय होगा, क्या होगा, पराजय विलोम शब्द। राजा का जो होगा विलोम शब्द वह रानी होगा। देवता का विलोम शब्द जो होगा देवी होगा। और अमीर काला, अमीर का क्या होगा, अमीर का जो विलोम शब्द होगा गरीब होगा। और काला का जो विलोम शब्द है वो क्या होगा, सफ़ेद। इसे आप ध्यान रखेंगे विलोम शब्दों को, ठीक है। आगे हम देख लेते हैं दूसरा दिया हुआ है कि अ, अन, स और नी इन शब्द, इन उपसर्गों का प्रयोग शब्दों के साथ करके दिखाइए। आप ध्यान देंगे अन, अ जो है यह एक शब्द दिया हुआ है, इसके प्रयोग से एक उपसर्ग के प्रयोग से नया शब्द कैसे बनेगा। जैसे अ दिया हुआ है आपका हो जाएगा अ उपसर्ग लगाने से, जैसे अधिकार, ठीक है। फिर उसी प्रकार से अन प्रत्यय लगाएंगे उपयोगी में तो क्या हो जाएगा, अनुपयोगी। इस प्रकार से अन जो है शब्दों के प्रयोग से हम नया शब्द बना सकते हैं, ठीक है। आगे हम देख लेते हैं गतिविधि तीसरे को, जिसमें दिया है प्रशिक्षक चार्ट पेपर या वाक्य पट्टियों, श्यामपट्ट तथा कुछ वाक्यों के उदाहरण स्वरूप लिखकर प्रस्तुत कर सकता है। जैसे आप ध्यान देंगे इस पाठ में हम लोग क्या क्या पढ़ रहे हैं, विलोम शब्द, समानार्थी शब्द। समानार्थी शब्द क्या होते हैं, एक शब्द जिनके समान अर्थ देते हैं। आप ध्यान देंगे समान अर्थ होते हैं। जैसे आप ध्यान देंगे अभी हम पढ़ेंगे।
सूर्य, सूर्य क्या होगा? रवि, भानु, भास्कर आदि क्या है, यह समान अर्थ देते हैं। यह क्या कहलाते हैं? समानार्थी शब्द। और समान ध्वनि वाले शब्द क्या कहलाते हैं, उन्हें पढ़ेंगे। ऐसे शब्द जिनका उच्चारण हम करते हैं वह समान ध्वनि वाले शब्द होते हैं। जैसे यहाँ हम देख लेते हैं, दिया है कि आज लाल घाघरा पहनकर गीता पनघट पर गगरा में पानी भरने आई। यहाँ आप ध्यान देंगे घाघरा और घघरा क्या है, समान ध्वनि वाले शब्द हैं, लेकिन इनके अर्थ अलग-अलग है। दूसरा जैसे दिया है कि गुड़ में जो मिठास का गुड़ है वह शक्कर में नहीं है। आप ध्यान देंगे गुड़, यहाँ बात की जा रही है गुड़ में जो मिठास है उसका गुड़, यहाँ जी इस गुड़ की जो बात हो रही है ये समान ध्वनि वाले, जैसे उच्चारण करते हैं तो समान इनका उच्चारण जो है एक समान जैसे लगता है, लेकिन यहाँ गुड़ का यहाँ आपका जो अर्थ होगा यह उद्देश्य की बात कर रही है, इसकी विशेषता की बात कर रही है, ठीक है। तीसरा दिया है कि पसीने से तर कपड़े का तरु छाया में सुखाया। आप ध्यान देंगे तर और तरु का उच्चारण समान ध्वनि वाले शब्द हैं, लेकिन तर का यहाँ अर्थ होगा आपका कह सकते हैं तर गीला, और यहाँ तरु का जो अर्थ है वह वृक्ष से है, क्या है? वृक्ष की छाया में, ठीक है। पसीने से तर, पसीने से गीले कपड़े का तरु, यहाँ आप ध्यान देंगे वृक्ष की छाया में सुखाया, यहाँ वृक्ष की छाया होगा, ठीक है। उसी प्रकार से आगे हम देख लेते हैं, राम और श्याम हमेशा एक समान सारा सामान लेते हैं। आप ध्यान देंगे एक समान जो है एक ही तरह, आप ध्यान देंगे कि यहाँ समान के जो समान ध्वनि वाले शब्द हैं, यहाँ इसका अर्थ होगा कि एक ही तरह से समान सारा सामान लेंगे, मतलब सभी जो सामान खरीदेंगे एक ही तरीके से, ठीक है। इसी प्रकार से हम यहाँ देख लेते हैं कि इस नदी के कूल पर खड़े होकर रमेश ने कुल बारह मछलियाँ, आप ध्यान देंगे यहाँ कुल दिया हुआ है, फिर रमेश ने बारह कुल, कुल बारह मछलियाँ पकड़ी। जो समान ध्वनि वाले शब्द हैं कुल और कुल, यहाँ ध्यान देंगे इस कुल का यहाँ पे अर्थ होगा किनारा से, किससे होगा? किनारा से। तो यहाँ क्या होगा, इस नदी के किनारे पर खड़े होकर रमेश ने कुल बारह मछलियाँ कर दी। इस कुल का होगा वंश होगा या परिवार होता है, ठीक है, इसे आप ध्यान रखें। आगे हम देख लेते हैं, आगे दिया हुआ आपका मूल्यांकन दिया हुआ है जिसमें बोला है कि शब्द युग्मों का अंतर बताइए, ठीक है। यहाँ हम देख लेते हैं कैसे समान ध्वनि वाले जो शब्द हैं उनके अर्थ अलग-अलग है, ठीक है। कैसे पहचानेंगे, और, और का क्या अर्थ होता है, जैसे तरफ, एक तरफ या पक्ष कह सकते हैं या छो-, छोर कह सकते हैं। और का अर्थ क्या होता है, पक्ष या छोर जो है इस और का अर्थ होता है। वैसे ही और क्या दिया हुआ, और दिया हुआ है, तो और का क्या होता है, आप ध्यान दें।
ठीक है, और का जो है आपका यहाँ दिया हुआ है तरफ, ठीक है, और और का क्या होगा, और का दूसरा होगा, होगा दूसरा और का होगा। अगला हम देख लेते हैं कूल और कूल। ध्यान देंगे जो कूल है यह बड़ा ऊ जिसमें लगा हुआ है, इसका अर्थ होता है किनारा। क्या होता है? किनारा या कह सकते हैं तट, ठीक है, इसे क्या कहते हैं? कूल कहते हैं। लेकिन कुल जो छोटा ऊ जिसमें है, इसका अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ जो होता है वंश, होता है वंश, परिवार, वंश, परिवार या कह सकते हैं खानदानी, या कह सकते हैं खानदान अर्थ होता है। इस प्रकार से जो है समान ध्वनि वाले शब्दों के अर्थ अलग-अलग होते हैं, कैसे उनको हम पहचानेंगे, ठीक है। जब भी उनका उच्चारण करते हैं, जैसे वहन, बहन, क्या है इसका, जब हम कभी उच्चारण करते हैं वाक्यों में तो समान ध्वनि होती है, समान ध्वनि की वजह से पता चलता है कि एक ही शब्द है, लेकिन उनके अर्थ भिन्न-भिन्न होते हैं। कैसे? वहन का अर्थ क्या होता है इसे हम देख लेते हैं। वहन का जो अर्थ होता है जैसे निर्वाह करना या भार ढोना, क्या होता है? निर्वाह करना, ठीक है, ठीक है, या कह सकते हैं दूसरे अर्थ में भार ढोना, वहन का अर्थ होता है। और बहन का अर्थ किससे होता है? बहिन कह सकते हैं, जो हम बोलचाल की भाषा में कहते हैं बहिन जिसे कहते हैं, वह बहन का अर्थ है, ठीक है। अगला दिया हुआ है आपका जो शब्द है सर और शर। आप ध्यान देंगे यहाँ पर आपका दंत स है और तालव्य स है, ये समान ध्वनि वाले शब्द हैं, इनका उच्चारण एक ही तरह होता है लेकिन इनके अर्थ अलग-अलग है। कैसे हम पहचानेंगे? आप ध्यान देंगे जो दंत स वाला सर आपका है इसका क्या अर्थ होता है उसके बारे में हम जान लेंगे। जो दंत स वाला स, स है सर, उसका अर्थ होता है सरोवर। क्या होता है? सरोवर या कह सकते हैं तालाब। ठीक। अगला जो आपका स दिया हुआ है तालव्य श वाला शर है, उसका अर्थ क्या होता है? बाढ़, है बाढ़ या कह सकते हैं तीर का अर्थ होता है, ठीक है। क्या होता है? बाढ़ या तीर जो है का अर्थ सर का होता है। आगे हम देख लेते हैं, आगे दिया हुआ आपका सुत का शब्द का, सुत शब्द का अर्थ क्या होगा? क्या दिया हुआ? दूसरा जो दिया सुत शब्द का अर्थ क्या होगा? तो सुत का अर्थ क्या होगा? इसका ऑप्शन दिया हुआ आपका पुत्र, सारथी, पुत्री, सुपारी, सुत का जो अर्थ होता है पुत्र होता है, ठीक है। क्या होता है? पुत्र, जिसे आत्मज भी कहते हैं। यह क्या है? समानार्थी शब्द है, इसे कह सकते हैं पर्यायवाची शब्द। सुत का जो समानार्थी शब्द है पुत्र, ठीक है। पुत्र को कई नामों से जान सकते हैं, जैसे यहाँ हम लिखते हैं पुत्र का समानार्थी शब्द क्या दिया हुआ है, यहाँ पर आप ध्यान देंगे सुत, सुत भी कह सकते हैं, आत्मज, आत्मज भी कहते हैं और बेटा भी कहते हैं। तो ये शब्द क्या है? ये सभी शब्द समानार्थी शब्द है। आपको समझ में आ गया होगा कि समान ध्वनि वाले शब्द कौन से हैं, विलोम शब्द कौन से हैं और समानार्थी शब्द कौन-कौन से हैं। तो इस प्रकार के शब्द जो है समानार्थी शब्द कहलाते हैं, ठीक है। गतिविधि चार में हम देखते हैं कि तुकांत शब्दों को कैसे पहचान करेंगे। प्रशिक्षक चार्ट पेपर या एक ऐसी कविता लिखकर प्रस्तुत करेंगे जिनमें अंतिम स्वर समान जैसे हो। आप ध्यान देंगे जब भी आप कक्षा में बच्चों को पढ़ाएंगे या उन्हें बताएंगे कि तुकांत शब्द क्या होता है। सबसे पहले हम जान लेते हैं तुक क्या होता है। तुक वो के बारे में हम जान लेते हैं। कविता के प्रत्येक पंक्ति का अंतिम स्वर जो होता है, जहां हम रुकते हैं, ठीक है, समान कह सकते हैं, समान शब्द होते हैं या समान वर्ण होते हैं, वही तुक होता है। जैसे कविता हम देख लेते हैं, अम्मा जरा देख के ऊपर चले आ रहे बादल। आप ध्यान देंगे बादल गरज रहे हैं, बरस रहे हैं, दिख रहा है जल ही जल। क्या है? जल ही जल, ठीक है। इस तरीके से हम देखेंगे अंतिम स्वर समान। आप ध्यान देंगे तुक वो होता है जो जब कविता या कह सकते हैं कविता या पंक्ति के अंतिम स्वर समान हो, वही तुक कहलाता है, ठीक है। दिया है कि हवा चल रही क्या पुरवाई, झूम रही है डाली डाली, ऊपर काली घटा घिरी है, नीचे फैली हरियाली। क्या दिया है? नीचे फैली हरियाली और ऊपर पंक्ति में दी है डाली डाली। तो यहाँ पर जब भी हम इसका उच्चारण करते हैं या कविता को प्रस्तुत करते हैं, सस्वर प्रस्तुत करते हैं, जहाँ स्वर अंतिम स्वर समान होता है और जहाँ हम रुक जाते हैं वहीं जो है तुक कहलाता है। इस प्रकार से हम कक्षा में बच्चों को समझा सकते हैं, ठीक है। आगे दिया है भींग रहे हैं खेत बाग वन भीग रहे हैं घर आंगन, बाहर निकलूं मैं भी भीगूं चाह रहा है मेरा मन। आप ध्यान देंगे आंगन इसका न स्वर है, फिर लास्ट में दिया है मन, ठीक है, अंतिम स्वर समान है। इस प्रकार से हम तुकांत शब्दों की पहचान कर सकते हैं, ठीक है। कविता के प्रत्येक पंक्ति के अंतिम स्वर दल जल, डाली डाली, गन मन की ओर ध्यान आकर्षित कर स्पष्ट है कि इनके अंत में अंत वाली ध्वनियां समान मिलती हैं, उन्हें तुकांत शब्द कहते हैं, ठीक है। कविता को तुकांत, कविता में तुकांत का बड़ा महत्व होता है, ठीक है। आप इस तरीके से बच्चों को कक्षा में समझा सकते हैं।
जब कभी पंक्ति या कह सकते हैं कविता की पंक्ति के अंतिम जो स्वर है वह समान हो या अंत वाली ध्वनि मिलती हो, वही तुकांत शब्द कहलाते हैं। ठीक है, आगे देख लेते हैं, प्रशिक्षु आगे चलकर बच्चों के बीच दो वर्ण तीन वर्ण वाले शब्दों को रखकर उसका तुक मिलान करा सकते हैं। जैसे यहाँ दिया हुआ है लाया, शब्द क्या है? लाया, और यहाँ आपका दिया है तुक दिया हुआ है। लाया शब्द से यदि कविता के अंतिम स्वर से हम जैसे तुक वाले शब्दों की पहचान कर सकते हैं, जैसे लाया, पाया, खाया, भाया आदि ऐसे शब्दों से हम जो है प्रयोग कर उन्हें तुक शब्दों से अवगत करा सकते हैं, उनके बारे में बता सकते हैं, समझा सकते हैं। ठीक है, आगे देख लेते हैं पांचवा तरीका, प्रशिक्षक समान अर्थ वाले कुछ शब्दों को श्यामपट्ट पर लिखकर छात्रों या प्रतिभागियों के उन्हें मिलान करा सकते हैं। जैसे आप ध्यान देंगे, पक्षी, पक्षी को किस और नाम से जानते हैं, पक्षी की समानार्थी शब्द क्या होती है? आप ध्यान देंगे ये समानार्थी शब्द है, क्या है? समानार्थी शब्द। समानार्थी शब्द का अर्थ होता है या परिभाषा होता है एक ही शब्द के समान अर्थ देने वाले शब्द जो है समानार्थी शब्द कहलाते हैं, जो अलग-अलग शब्दों में होते हैं। जैसे पक्षी, पक्षी का जो होगा वह खग होगा, ठीक है, खग, खग पक्षी, ठीक है, इसी पक्षी का दूसरा नाम जो है खग के नाम से भी जानते हैं, ये शब्द का भी अर्थ समान है, ठीक है। इसी प्रकार से नौका, नौका का क्या है? नौका का नाव से मिलान होगा। इसी प्रकार से ईश्वर, ईश्वर का परमात्मा, जो कि समान ध्वनि नहीं समान अर्थ देने वाले शब्द हैं। बालक, बालक का क्या है? लड़का, बालक का क्या है? लड़का। इसी प्रकार से शरीर, शरीर का क्या होगा? समानार्थी शब्द देह, और सिंह का क्या होगा? वनराज, ठीक है। इस प्रकार से हम कक्षा में बच्चों को समानार्थी शब्दों के बारे में बता सकते हैं कि कौन-कौन से शब्द समानार्थी हो सकते हैं, ठीक है, और विलोम शब्द के बारे में भी बता सकते हैं। आगे हम देख लेते हैं, यहाँ पर दिया हुआ है मिलान करते हुए इन शब्दों को बताएं कि एक एक पर्याय और बताना अधिक अच्छा, अच्छा होगा। जैसे पक्षी को खग और नभचर भी कहा जाता है, ठीक है, इस तरीके से हम आगे हम देख लेते हैं, जैसे प्रश्न दिया हुआ है और उत्तर किस प्रकार से बच्चों को पूछ सकते हैं। जैसे यहाँ दिया है कि आदमी, आदमी का पर्याय निम्नलिखित में से दूसरा शब्द कौन सा होगा, ठीक है, ध्यान देंगे यहाँ दिया हुआ मनुष्य, वस्त्र और पंखा। आदमी का पर्याय यानी आदमी का समानार्थी शब्द क्या होगा, जो समान अर्थ देते हो वो लेकिन अलग शब्द हो तो क्या होगा, इसका उत्तर जो होगा मनुष्य, क्या होगा? मनुष्य, जैसा कि हम देख सकते हैं, ठीक है। अतिथि को और क्या कहते हैं? अतिथि, अतिथि का दूसरे जो समानार्थी शब्द है क्या है? अतिथि का मतलब होता है मेहमान, जिसकी कोई तिथि न हो, मेहमान या कह सकते हैं पहुना, इसका उत्तर होगा। उसी प्रकार से दूसरा हम देख लेते हैं, सूरज के लिए दूसरा शब्द क्या हो सकता है? ठीक है, ये आपका प्रश्न है। इस प्रकार से कक्षा में आप बच्चों से पूछ सकते हैं। जो शब्द पढ़ा रहे हैं, जैसे सूरज पढ़ा रहे हैं या कह सकते हैं आ, कपड़ा है, कपड़ा का जो होता है आपका करपट, चीर, वसन, इस प्रकार से शब्दों को जब आप कक्षा में पढ़ा लेंगे उसके बाद लास्ट में आप बच्चों से मूल्यांकन कर सकते हैं कि कपड़ा शब्द को दूसरे और किस नाम से जानते हैं या दूसरा शब्द क्या होगा या कपड़ा शब्द की पर्यायवाची क्या होगी। तो क्या होगा यहाँ सूरज का रवि, सूर्य, भानु, भास्कर, दिनकर, दिवाकर आदि जो शब्द हैं यह सूरज शब्द के दूसरा शब्द है या कह सकते हैं पर्यायवाची शब्द है। ठीक है, अगला दिया हुआ है वृक्ष को हम सभी सामान्य रूप से क्या कहते हैं। वृक्ष को सामान्य रूप से क्या कह सकते हैं या वृक्ष की समानार्थी शब्द क्या है? तो वृक्ष को पेड़ भी कहते हैं, तरु भी कहते हैं। आप ध्यान देंगे शब्द अलग है लेकिन इसका अर्थ जो है समान है। तो ये सभी शब्द क्या कहलाते हैं? ये सभी शब्द समानार्थी शब्द कहलाते हैं। आशा करते हैं आप सभी लोगों को आज की क्लास में विलोम शब्द, समानार्थी शब्द, पर्यायवाची शब्द समझ में आ गए होंगे। इसका PDF आप सभी लोगों को हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे और शब्दों के विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द उसी PDF में मिल जाएंगे। फिर मिलते हैं अगले क्लास में अगले नए टॉपिक को लेकर। तब तक के लिए बाय बाय।